आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। यूपी के 57 जिलों में खुलेंगे साइबर थाने, योगी कैबिनेट का बड़ा फैसला, इस प्रस्ताव पर लगी मुहर। सांसदों के निलंबन के बाद बड़ा सियासी पारा, डिंपल यादव ने कहा यह लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। नाबालिग से गैंगरेप पर मृत्युदंड, भड़काऊ भाषण पर 5 साल की सजा, गृह मंत्री अमित शाह ने पेश किए 3 बिल। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। यूपी के 97 जिलों में खुलेंगे साइबर थाने, योगी कैबिनेट का बड़ा फैसला, इन प्रस्ताव पर लगी मुहर। साइबर अपराध पर अंकुश लगाने के लिए योगी कैबिनेट ने बड़ा फैसला लिया है। 97 जनपदों में साइबर क्राइम थानों की स्थापना के लिए प्रस्ताव को हरी झंडी मिल गई है। उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई, लखीमपुर खीरी, कानपुर देहात, इटावा, फतेहपुर, कन्नौज, औरैया, मेरठ, गाजियाबाद और बुलंदशहर, बागपत, हापुड़, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी, अंबेडकर नगर, एटा, हाथरस, कासगंज, मथुरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली, महाराजगंज, देवरिया, कुशीनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बदायूं, शाहजहांपुर, पीलीभीत, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा, संभल, प्रतापगढ़, कौशाम्बी, चित्रकूट, हमीरपुर, महोबा, सोनभद्र, भदोही, मऊ, बलिया, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, ललितपुर, जालौन, मुजफ्फरनगर और शामली में साइबर क्राइम थानों की स्थापना की जाएगी। मंगलवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई। भारत नेट परियोजना के अंतर्गत ग्राम पंचायत तक ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाने और मोबाइल कनेक्टिविटी से वंचित गांव में फोर जीबी सेवाओं की संस्तुति हेतु उपलब्ध करवाए जाने वाले वन्य भूमि को प्रीमियम और लीज रेट भुगतान से छूट प्रदान किए जाने का प्रस्ताव मंजूर हुआ। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सांसदों के निलंबन के बाद बड़ा सियासी पारा, डिंपल यादव ने कहा यह लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। संसद के शीतकालीन सत्र में सांसदों के निलंबन को लेकर सियासी पारा बढ़ता जा रहा है। अभी तक 141 सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। मंगलवार को लोकसभा में विपक्ष के उनचास, उनचास सांसदों को सस्पेंड किया गया है। सोमवार को लोकसभा से 33 और राज्यसभा से 45 सांसदों को सस्पेंड किया गया है।
इससे पहले 14 सांसदों को निलंबित किया गया था। विपक्षी सांसदों पर कार्रवाई को लेकर सियासी पारा बढ़ता जा रहा है। कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि यह संसद के अंदर अराजकता के अलावा और कुछ नहीं है। उन्हें हमारे देश के संसदीय प्रणाली पर रत्ती भर भी भरोसा नहीं है, इसीलिए संसद में अराजकता और अराजकता के अलावा कुछ नहीं है। सपा सांसद डिंपल यादव ने इनको लेकर कहा कि आज लगभग 40 से ज्यादा सांसद निलंबित हुए हैं। कल भी लोकसभा और राज्यसभा में मिलाकर 80 से ज्यादा सांसद निलंबित हुए। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। जो वातावरण हम देख रहे हैं, जहां हम संसद में अपनी बात नहीं रख पा रहे हैं, वह सरकार की पूरी विफलता को दर्शाता है। वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि पुलिस किसके हाथ में है, वह गृह मंत्रालय के अधीन है। क्या हो जाता अगर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह संसद में आकर 5 मिनट बयान दे देते और कह देते कि हम कार्रवाई कर रहे हैं। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। नाबालिग से गैंगरेप पर मृत्युदंड, भड़काऊ भाषण पर 5 साल की सजा। गृह मंत्री अमित शाह ने पेश किए 3 बिल। संसद के शीतकालीन सत्र के 12वें दिन यानी मंगलवार को 49 सांसदों के निलंबन के साथ लोकसभा में विपक्ष के अब तक 95 सांसद निलंबित किए जा चुके हैं। ऐसे में सदन में विपक्ष की ताकत घटकर एक तिहाई रह गई है। इस बीच केंद्र सरकार ने मौजूदा आपराधिक के कानूनों की जगह 3 नए विधेयक भारतीय न्याय संहिता पेश किए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आपराधिक कानून संशोधन से जुड़े 3 नए बिलों को लोकसभा के पटल पर रखा। गृह मंत्री तीनों बिलों पर बुधवार को 2 बजे जवाब देंगे। इंडियन पिनल कोड की जगह भारतीय न्याय संहिता बिल 2023, सीआरपीसी की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और एविडेंस एक्ट की जगह भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023 को सदन में रखा गया है। इन विधेयकों को अगस्त में हुए संसद के मानसून सत्र में गृह मंत्री अमित शाह ने लोकसभा में रखा था। बाद में 3 बिलों को रिव्यू के लिए संसदीय स्थायी पहुंचाया गया था। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए play store MNS news TV app से डाउनलोड करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।